चलो बच्चों, आज हम देखेंगे विकसित भारत का स्वप्न, जिसके लेखक हैं doctor APJ Abdul Kalam. Bharat Ratna doctor APJ Abdul Kalam भारतीय गणतंत्र के ग्यारहवें राष्ट्रपति रहे हैं। डॉक्टर कलाम की मिसाइल मैन एवं पीपुल प्रेसिडेंट के रूप में पहचान रही है। बच्चों और युवाओं के अतिशय प्रिय डॉक्टर कलाम ने कई पुस्तक का लेखन किया है, जिनमें उनकी बहुचर्चित आत्मकथा है अग्नि की उड़ान, wings of fire, ignited minds India 2020 चर्चित कृतियाँ रही है। प्रस्तुत लेख में डॉक्टर कलाम ने प्राचीन ज्ञानवान समाज से लेकर विकसित भारत के स्वरूप चुनौतियों पर प्रकाश डाला है। लेखक कहते हैं कि प्राचीन भारत एक ज्ञानवान समाज था। कालांतर के हमलों और वेश में रहने वाले शासन इसकी संस्थाओं को नष्ट कर दिया है तथा इसकी योग्यता को भी चौपट कर डाला है। इसकी जनता की अस्तित्व है वह निचले स्तर में सिमट कर रह गई है। जब अंग्रेज ने भारत छोड़कर गए और तब तक हमारे युवाओं ने अपने लक्ष्य को धूल धूसरित कर लिए थे। वे साधारण जीवन में ही संतुष्ट हो जाया करते हैं। भारत मूलतः ज्ञान की भूमि है और उसे अपने इस पहलू के नए सिरों की खोज करनी चाहिए। एक बार यह खोज कर ली तो जीवन की गुणवत्ता तथा विकसित राष्ट्र की ताकत और संपूर्ण अधिकार प्राप्त करने में उसे ज़्यादा समय नहीं लगेगा और उसे ज़्यादा संघर्ष भी नहीं करना पड़ेगा। ज्ञान के तो कई रूप होते हैं। यह ज्ञान हर जगहों पर, कई जगहों पर उपलब्ध होता है। ज्ञान इसे शिक्षा, सूचना, बुद्धिमानी तथा अनुभव के ज़रिए किया जा सकता है। यह शैक्षणिक संस्थाओं में अध्या, अध्यापकों के पास, पुस्तकालय में, शोध पत्रों में, गोष्ठियों तथा विभिन्न संगठनों में और कार्यस्थलों में कर्मियों, प्रबंधकों, ड्राइंग प्रक्रिया, दस्तावेज़ और यहाँ तक कि दुकानों तक में भी होता है। ज्ञान की शिक्षा करीब से करीबी नाता है, लेकिन यह कलाकारों, दस्तावेज़, हकीमों, वैद्यों, दार्शनिकों और संतों तथा यहाँ तक कि हमारी गृहिणियों के पास भी मौजूद होता है। ज्ञान इन सभी प्रदर्शन तथा कार्य उत्पन्न में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। हमारी विरासत और इतिहास, कर्मकांड, महाखंड, महाकांड और परंपराएँ जो हमारी चेतना का हिस्सा है, यह सब दरअसल पुस्तकालयों में तथा विद्यालयों की तरह ज्ञान के विशाल स्रोत हैं। हमारे गाँव में।
गैर पुरातनपंथी और दुनियाई समझदारों भरमार है। हमारे वातावरण में, महासागरों में, जल संरक्षण और रेगिस्तान में तथा पेड़ पौधे, पशु पशु पक्षी जीवन तक में भंडार छुपे हैं। यह बच्चों ज्ञान का भंडार बताया गया है जो कि पशु पक्षी में भी होते हैं, महासागरों में होते हैं, जल संरक्षण में होते हैं, रेगिस्तान तथा हर जगह ज्ञान का भंडार होता है। हमारे देश में हर राज्य में ज्ञानवान समाज के लिए उसकी अपनी अनूठी और अद्भुत क्षमता मौजूद होती है। ज्ञान हमेशा समृद्धि और ताकत का स्रोत होता है। यही कारण है कि दुनिया भर में ज्ञान की प्राप्ति पर ज़ोर दिया जाता है। भारत में तो ज्ञान को आपस में बांटने की संस्कृति रही है और इसके लिए गुरु शिष्य की भी परंपरा के अलावा पड़ोसी देशों से और नालंदा तथा ज्ञान से अन्य केंद्रों की ख्याति से प्रभावित होकर यहाँ आए यात्रियों के ज़रिए इसके प्रचार प्रसार की भी परंपरा रही है। भारत कहीं कहीं प्रकृति प्रतिस्पर्धात्मक लाभ दिला सकता है। इक्कीसवीं शताब्दी में एक नए समाज का उदय हो रहा है, जिसमें पूंजी और श्रम के बजाय ज्ञान की प्राथमिकता उत्पन्न संसाधन है। पहले से मौजूद ज्ञान से इस आधार का कुशल इस्तेमाल हमारे लिए बेहतर स्वास्थ्य एवं शिक्षा और प्रगति के अन्य संकेतों के रूप में पूंजी पैदा कर सकता है। विभिन्न क्षेत्रों में हुई उन्नति का लाभ उठाए, उठाते हुए कौशल और उत्पादकताओं को बढ़ाकर ज्ञान रूपी ढांचागत तंत्र का निर्माण तथा उसका रख रखाव ही इस समाज की समृद्धि बढ़ाने में प्रमुख भूमिका निभा सकते हैं। कोई देश ज्ञानवान समाज की कसौटी पर रख, खरा उतरता है या नहीं, इसका पता इस प्रकार लगाया जा सकता है कि वह ज्ञान के सर्जन और उसके उचित इस्तेमाल के क्षेत्र में कैसा कार्य कर रहा है। ज्ञानवान समाज के दो महत्वपूर्ण अवयव सामाजिक बदलाव तथा धन निर्माण से प्रेरित होते हैं। सामाजिक बदलाव दरअसल शिक्षा, स्वास्थ्य, रक्षा, कृषि, शासन के क्षेत्र में आते हैं। ये ही रोज़गार सर्जन, उच्च उत्पादकता तथा ग्रामीण समृद्धि का मार्ग प्रशस्त करेंगे। देश के लिए धन निर्माण के कार्य के को राष्ट्रीय क्षमताओं से जोड़कर देखा जाना चाहिए, तभी विकसित भारत के मिशन को सफल बनाया जा सकता है और इसमें आने वाले चुनौतियों का सामना करने के लिए युवाओं के।
अदम्य साहस, संकल्प शक्ति और सम्मिलित प्रयास की आवश्यकता है। कोई राष्ट्र अपने नागरिकों की सोचने समझने के तौर तरीके से महान बनता है। खासकर भारत की युवा पीढ़ी के सामने महान उद्देश्य होना चाहिए। छोटे छोटे लक्ष्यों में अपने आप को सीमित कर लेना ही गुनाह जैसा है। वर्तमान शिक्षा प्रणाली छात्रों पर काम का बोझ बढ़ा रही है, किंतु यह उन्हें सपने देखने से वंचित न करे, यह उन्हें ज्ञान प्राप्त करने के लिए बाधक न बने। कठिन परिश्रम और लगन जीवन में खूबसूरत पैगाम लाते हैं, जो हमेशा आपको सहयोग देते रहेंगे। सन 1960 के दशक में हमारी अंतरिक्ष कार्यक्रम दूरदृष्टा वैज्ञानिक प्रोफेसर विक्रम साराभाई ने एक ध्येय सामने रखा कि भारत को अपने संचार उपग्रह और दूरसंवेदी उपग्रहों के रूप में तैयार कर उन्हें खुद विकसित करना चाहिए और भारत के प्राकृतिक संसाधनों के आकलन के लिए उन्हें भारतीय ज़मीन से ध्रुवीय कक्षाओं में प्रक्षेपित करना चाहिए। आज उनके सपने सच हो गए। आज भारत किसी भी प्रकार की अंतरिक्ष प्रणाली के निर्माण में सक्षम है। विकसित भारत महज एक सपना नहीं, जब यह सपना सच हो जा जाएगा तो इसका सबसे अधिक लाभ युवाओं को होगा। इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि इस सपने को साकार करने में शुरू से ही युवा पीढ़ी को सहयोग करना चाहिए। उसे अपनी शैक्षिक और पारिवारिक सीमाओं में रहते हुए अपनी शोध यात्रा के अनुरूप बेहद अनोखे अंदाज में निभा सकते हैं। माता पिता और बच्चों की टोली में यह चिंता उमड़ती घुमड़ती रहती है कि पढ़ाई पूरी करने के बाद कौन सा रोज़गार मिलेगा। छोटी मोटी बाधाएँ उसे घबरा घबराए बिना जिस विषय का अध्ययन करते हैं, यह यदि उसमें आपका प्रदर्शन उत्कृष्ट बना रहता है तो उसे इसके कोई शक नहीं है कि आप आपकी संभावना और भविष्य जगमगाते रहेंगे। रोज़गार के अवसरों की भी कोई कमी नहीं होगी, किंतु जब कोई व्यक्ति बहुत ही खासम खास चाहता चाहत रखता है तो और कहता है कि उसे सिर्फ सरकारी नौकरी चाहिए तो काफ़ी दिक्कतें आती है। यदि आप उद्यमशील डिज़ाइन उद्योग अपने नए विचार के साथ कृषि कार्य करने, सूचना प्रौद्योगिकी उत्पाद बनाने के बारे में सोच सकते हैं तो वो युवा पीढ़ी के सामने अनंत संभावनाएँ हैं। भावी युवा।
पीढ़ी के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण है कि वे ज्ञान और शरीर सहयोग के हथियार का उपयोग करते हुए सभी क्षेत्र में सहयोग करने का मन बना लें। एक विकसित राष्ट्र बहुत ही महत्वपूर्ण पैमाना है। उसकी साक्षर स्तर सौ करोड़ लोगों को शिक्षित करना कोई खेल नहीं। यह लक्ष्य अपने सभी युवकों के सहयोग से ही प्राप्त किया जा सकता है। आप में से ऐसे बहुत से खुशनसीब हैं जो अच्छे स्कूल में पढ़कर स्तरीय शिक्षा ले रहे हैं, किंतु बहुत से आपके भाई बहनों को यह नसीब नहीं, खासकर जो आपके पास आसपास गाँव में रहते हैं। एक विकसित राष्ट्र की पहचान है कि उसमें अमीर गरीब के भेदभाव दृढ़तापूर्वक मिटा दिए जाएँ। इसका एक तरीका यह है कि आपका स्कूल आपके पड़ोस में एक गाँव को अपना लें और अपने प्रत्येक छुट्टियों के दिन उस गाँव में जाएँ और कम से कम दो लोग को साक्षर बनाने में सहयोग देकर ज्ञान का दीप जलाएँ। इसके साथ ही बच्चे अपने विद्यालय में परिसर या घर के दस पौधे लगा लगा सकते हैं, जो आज से कुछ साल बाद हम सभी हरे भरे परिवेश में काम कर रह सकेंगे, जिसके, जिससे हमारे अंदर सृजनात्मक सोच और सक्रियता पनपेगी। छात्र बुज़ुर्गों, बीमारियों और विशेष आवश्यकताओं वाले लोगों को देख, की देखभाल कर सकते हैं। ऐसे भद्र व्यवहार से विकास के लिए अनुकूल और शांतिपूर्ण माहौल तैयार हो सकता है, जो निष्ठापूर्ण कार्य हो सकते हैं। शत प्रतिशत सफलता मिलेगी। यह पर कुछ मुझे संत तिरुवल्लुवर की दो पंक्तियाँ याद आती हैं। सफलता और धन अपना मार्ग ढूंढ लेते हैं और उस व्यक्ति तक पहुँच जाते हैं जिसमें वह दृढ़ इच्छा शक्ति और योजनाबद्ध लगन होती है। नसीब उस इंसान तक खुद चलकर आ जाता है जिसमें अदम्य उत्साह और कभी न पस्त होने वाली हिम्मत होती है। धन्यवाद।